काजल मुझे खाना लगाओ सुनो चाचा जी मुझे भी बहुत बुष्ट लगी है मुझे खाना लगवाद हूँ उनकी आने की देर नहीं हुई और आते ही खाना लगवादो खाना लगवादो कहने लगे मतलब पूरा दिन तुम्हारा पेट नी भरता है क्या इसकी मा तो मर गई, हमारी चाती पे छोड़ गई, हमारा खून पीने के लिए नाजाने से कब छुटकवरा मिलेगा मम्मी मुझे भूख लगी है दूद पीना है अरे मेरे बेटे को भूख लगी है चल टीक तो अभी हैं बैट में तेरे लिए दूद लेकर आई अच्छा तुम भी खाना खालो आकर मेरे खाना लगा दिया है ले बिटा मैं तेरे लिए बादम बाला दूद लेकर आई हूँ पूरा फिनिश करना है मम्मी मम्मी इसने मेरा सारा दूद गुरा दिया मैं बिल्कुल वह दूद महीं पिया था अभी रूख इसे तो मैं अभी बताती हूँ तो चुप बिल्कुल मेरे बिटे क्यों रे मनुस तो कब तक हमारा खून पियेगा आज तो तेरा फैसला हो करी रहेगा इस घर में या तो तू रहेगा या या मैं सुनते हो जी इधार आओ अरे क्या हुआ क्यों इतना चिला रही हो मैं चिला रही हूं देखो इसने क्या किया है सारा दूद गिरा दिया मैंने अपने बेटे को दूद लाके दिया था उसे भूख लग लए थी और इसने उसके हाथ में से ग्लास शिंके नीचे दूद गिर करेंद दिखायान ने कुछ मैं झेक जब ँगाइड या तो इस घर में माच्च की अगरे मॉक्ति से चाचा जी मुझे इस घर से मतल निकालो मेरा इस दुनिया में तुमारे बेना कोई नहीं है आज तो मैं तेरी एक बात भी सुनने वाला नहीं हूं चल निकल यहां से चल जा यहां से आज के बाद मुझे दिखाई मतले जाना कि ले आम ले आम मीठा आम है मीठा आम 30 रुपए के लो आम ले लो आम भाई जब आम आम चाहिए है अंकल जी अंकल जी मुझे बहुत लगी है मैंने कई दिनों से कुछ नहीं खाया है मुझे कुछ आम खाने तो दिये दूँ अरे बेटा आ तू यहां बैट तो और मुझे बता कि तेरे साथ क्या हुआ है कोई बात नहीं बेटा ले सबसे पहले तो यह आम खा उसके बाद हम लोग बात करते हैं ठीक है खा ले आम तूँ कि ले बेटा और खा ले बेटा और खाया गया नहीं अंकल मेरा पेट मेर गया सुन बेटा इतना अमीर तो मैं भी नहीं कि तेरी अच्छी तरह परवरिस कर सकूं लेकिन तेरे लिए इतना जरू कर सकता हूं कि कभी तरह लिए भूका नहीं सोने दुमा में मैं हर रोज ये फल फ्रूट बेचकर अपने घर का गुजारा करता हूं और बैसे मेरे पास भी कोई उलाद नहीं है और अगर तुम चाहो तो मेरा बेटा बन सकते हो बोलो बेटा क्या इच्छा है तुमारी ठीक अंकर मैं आज से आपको अपना पिता जुमान करना हूं और मैं आपके साथ चलने के लिए तेयार हूं आजा बेटा अब मेरे तुम गले लग जा चल अब मैं तुझे घर लेकर चलता हूं ठीक है आजा हम दोनों चलते हैं देख बेटा यह है अपना घर अब हम इस घर में दोनों लोग साथ में रहेंगे ठीक है लेकिन पापा आप अकेले के रहते हों चल बेटा मैं इसके पीछे की स्टोरी तुझे अभी बताता हूं आजा हम दोनों लोग बैठ कर बात करते हैं बैठा अब से लगबग पांच साल पहले मेरी साधी हुई थी और साधी के दो साल बाद ही मेरी पत्नी गुजर गई फिर उसके बाद मैं अपने बुरे समय को अकेल आई काड रहा हूं लेकिन पापा आपने दूसरी साधी क्यों नहीं की बेटा मैंने दूसरी साधी इसलिए नहीं की क्योंकि मैं अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता था और मैं उसकी यादों को कभी बुलाना नहीं चाहता और आज मुझे तू मिल गया है तुमानो सन्सार की सारी खुशी मिल गई है बेटा अब замद aşाते ऑर तेरी ही खुशी में मेरी खुशी है तू ऑही41 ही पर बैठ界 आअगर मैं चाहरे खाना लेकर राता हूं टीक है के के द О कि के प्लिव भांस कान खेंगे मतिजी तुख खाना खा और मतिजी खाना खिलाता हूँ दे बिटा मैं किसी काम से बाहर जा रहाँ ठीक है ठीक है पापा आप जाएए मैं बेग दोंगा प्रुट कर दो टुट कर दो फ्रुट कर दो कि उड़ सुटाएर है पापा पापा बो देखो आम पापा मुझे आम खाने हैं आप बेटा अभी आम दिलवाता हूँ काज़ लो बेटे को आम दिलाते हूँ अच्छा तो यहां पर आम देच रहा है हमने तो सोचा था किसी गाड़ी वाड़ी के हिचा के मर गया होगा ले बेटा तू आम खा क्योंकि हम इसे पैसे देने वाले तो हैं नहीं और यह तो यह हम इसके आम भर को भी लेकर चलेंगे चलो पाज़ा सुनो चाची जी मेरे आम की पैसे तो देखर आने से अभी रूखो अभी देखर आता हूँ इसको इसको इसके पैसे ले पैसे, ले पैसे, ले पैसे हमने तुझे पाल बोशकर इतना बड़ा किया और आज तेरी इतनी इंमत होई कि तू हमसे पैसे माँएगा और आगे से ध्यान रख ना यह अरे बेटा क्या हुआ क्यों रहा है तू बता मुझे बता क्या हुआ क्या हुआ पापा वो अ को करें कोई बात नहीं बेटा भगवान सब देख रहा है वो हमारा साथ जरूत देगा हमें भगवान के ऊपर बिस्वास रखना चाहिए क्योंकि हम गरीबों का भगवान की सिवाए कोई नहीं होता है लेकिन कुछ चीजें हमारे हाथ में भी होती हैं जिससे हम समाज में बदला उला सकते हैं और वो है सिक्षा के द्वारा व्यक्ति कोई भी मुकाम हासिल कर सकता है और मैं चाहता हूँ कि आप से तू अपनी पढ़ाई पर फॉकस करेगा अब से तू इस्खूल आगा पढ़ने के ठीक है ठेले का काम मैं समाल लूँगा कल से तू अपनी पढ़ाई पर फोकॉस करेगा चल जा घर चला जा तू अब कि जा मैं बेचता हूं आप कि अच्छा अच्छा आप कि अच्छा क्या मिस्टर आकास यहीं रहते हैं जी हां बोली सर क्या काम है देखिए हम लोग यहां आकास की प्रॉपर्टी के बारे में बात्चीत करने आये हैं ठीके सर अब लोग बैढ़िए मैं भी आकास के लिए बलाता हूं कि अच्छा यहां जीए पापा बोलीए क्या काम है पुली इंस्पक्टर साथ देखिए मिस्टर आकास हमें कोड से आदेश मिला है कि सूरजप्रगाउं में जो आपकी प्रॉपर्टी है जस पर आपके चाचा जीना अबेद रूप से कब्जा कर रखा है वो सारी प्रॉप प्रॉपर्टी के स्वेम मालिक है देखिए स्पक्टर हमें कुछ नहीं चाहिए चोड़ो बेटा जाने दो जाइए आप लोग नहीं पापा हमें बहां जाना होगा और हमें उन लोगों की उकाथ उन्हें दिखानी होगी चलिए सर हम लोग चलते है क्या मिस्टर भी रही रहते हैं हाँ अंदर आई है आप बुलाईए जरा हुने जी बोली सर कौन आप लोग देगे मिस्टर भीर जिस जमीन पर आपका कबजा है वो सारे प्रोपरटी मिस्टर आकास की नाम पर रिष्टर है इसलिए बहतर होगा कि इस प्रोपरटी को आप अभी के अभी खाली कर दें नहीं हो फिजर इस सारी प्रोपरटी मेरी है रुको मैं देखाता हूँ अभी बकी साफ कागज दिखाई जाए लाओ ये कागज मुझे दो और सुनो जब बच्वन में इनके प्रोपरटी गुजर गए तो सारी प्रोपरटी इनके नाम पर कर गए सुन बेटा आकास हम तो तुस्से माफी मांगने के लाइक भी नहीं है क्योंकि हमने तेरे साथ इतना गलत जो किया आज से तू अपनी प्रोपरटी का खुद मालिक है हम लोग इस घर से बाहर चले जाते हैं अच्छा बेटा हो सके तो हमें माफ कर देना काजल और बेटा आजए आओ हम लोग निकलते हैं रुको आप लोग मैं तुमें इस घर से निकालने नहीं आया हूँ पलकी मैं तुमें ये दिखाने आया हूँ कि कभी किसी के साथ गलत व्यावान न करो कि कोई मरने के लिए मजबूर हो जाए और सुनो आज हमारे पास बगवान का दिया हुआ सब कोछ है हमें इस प्रोपर ठीके कागच बापस कर दो बगिल साथ कागच दीजिए कि लो क्योंकि हमारा मकसद किसी को नीचे दिखाना नहीं है पापा आप ऐसे लोगों के बारे में भी कितना अच्छा सोचते हो जिन्होंने मेरे साथ दोका किया हूँ कोई बात नहीं बेटा आओ बेटा हम लोग निकलते हैं आईए चलिए पापा कि अगरें आप सब्सक्राइब करके जरूब बताना है और जिसने भी तक वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दो आप लोग बिना लाइक किये वापस चले आतो वीडियो को देखकर और हाँ दोस्तों हमारे चैनल पर 92 परसंट लोग ऐसे हैं जो वीडियो तो देखते सब्सक्राइब करो और आपने लाइस्ट वाली वीडियो पर बहुत अच्छा रिस्पॉंस दिया बहुत अच्छा प्यार दिखाया इसी तरीके से अपने प्यारा सपोर्ट बनाया रखना मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत